कंफर्ट से हट के चीज़ें करना स्टार्ट करोगे तो आपको लगेगा आप खुद अपने कंट्रोल में आ रहे हो, जिसके जैसे आप टफ बनना स्टार्ट करोगे। आपको भी एंटरप्रेन्योर बनना है तो आपके अंदर थोड़ा स्टोइक फिलोसफी होना जरूरी है। आपको DOPAMINE DETOX भी बोलते हैं, आजकल के टाइम पे बहुत फेमस है। शॉर्ट्स में कैसा आप अगर दस मिनट देखते हो शॉर्ट्स तो आपको इतना सारा डोपामिन रिलीज मिल जाएगा ना शॉर्ट्स से। तो पूरा पॉडकास्ट जो होगा ना वो मैं अपने ऐप में रखूंगा, उसके लिए ऐप जरूर चेकआउट करना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक। ये दोस्तों, सो आज हम बात करने वाले हैं 67 स्टेप के दसवें, हाँ दस, दसवां स्टेप आ चुका है और दसवां स्टेप का जो सेकंड पार्ट है वो हम शूट कर रहे हैं, वो आज आपको पता चलेगा। ये वाला स्टेप काफ़ी मुझे सच में पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और इस स्टेप से रिलेटेड ही बातें करेंगे, सीखेंगे। So let's start. Last video में हमने शायद बात की थी रॉजर बैनिस्टर के बारे में कि कैसे जो यूजुअली ना हमारे क्या होता है, हमारे दिमाग में मेंटल ब्लॉकेजेस होते हैं जो टूट जाते हैं तो चीज़ें जो इम्पॉसिबल होती है वो पॉसिबल लगने लगती है। जैसे रॉजर बैनिस्टर जो थे उन्होंने like four minute miles complete करी, उससे पहले तक सब लोग बोलते थे इम्पॉसिबल है, कोई नहीं कर सकता, लेकिन जैसे ही उन्होंने कर डाला उसके कुछ टाइम या कुछ हफ्ते कुछ महीने बाद ही या कुछ साल के अंदर ही बहुत सारे लोगों ने सेम रिकॉर्ड को तोड़ना स्टार्ट कर दिया, because mental blockage, वो चार मिनट का जो मेंटल ब्लॉकेज था ना वो टूट चुका था। इसलिए Tai Lopez बोलते हैं कि आपको ना मेंटली टफ होना बहुत ज़रूरी है। मेंटली आप अपने आप को टफ बनाओ, और ऐसा भी नहीं कि आपको हमेशा मतलब हंड्रेड परसेंट टाइम हमेशा टफ ही रहना चाहिए, ऐसा नहीं है। आपको कई बार थोड़ा सा नर्म बनना, इंसान बनना चाहिए। जैसे कि आप बच्चे से ट्रीट करो तो बच्चों के साथ साथ हमेशा सख्त बन के एक ऑफिसर जैसा हमेशा ट्रीट मत करो। कोई बीमार इंसान है अगर जो कोई फिजिकली या मेंटली कोई बीमार है लिटरली, तो उसके साथ भी हमेशा आप एकदम टफ बन के नहीं रह सकते हो। थोड़ा बहुत आपके अंदर सॉफ्टनेस आनी चाहिए, बट अगेन कोई भी चीज़ आपको एक्सट्रीम में नहीं करनी है। ट्राई करना जितना हो सकता है। आप टफ की तरफ अगर हम अपने आप को स्केल में रखेंगे ना तो उतना हमारे लिए अच्छा होगा, दूसरों के लिए भी अच्छा होगा। ये चीज़ हाँ हमें शायद शॉर्ट टर्म के लिए हमें शायद पसंद नहीं आएगी, बट लॉन्ग टर्म के लिए हम सब इंसान को टफ बनाएगी, एज अ सोसाइटी हमें टफ बनाएगी। तो नाउ क्या करना है आपको, नहीं आपको जाके स्पार्टन्स की तरह एक्सट्रीम चीज़ें नहीं करनी है, आपको नॉर्मल चीज़ें करनी है। नॉर्मल चीज़ें जैसे कि Tai Lopez बोलते हैं, एक छोटी सी बहुत ही प्रैक्टिकल चीज़ जो आप कर सकते हो वो ये है कि देखो वैसे तो इंडिया में काफ़ी गर्मी होती है तो ठंडे पानी से नहाना इतना कोई बड़ी बात नहीं है। यू यूएस ये सब जगह पे इतनी ठंडी नहीं रहती है जहाँ पे स्पेशली Tai Lopez रहते हैं। तो वहाँ पे वो क्या करते थे ना कि वो है ना दिन में चार से पाँच दिन ठंडी में ठंडे पानी से नहाना। तो अभी ठंडी के टाइम आसपास ही वीडियो अपलोड हो रहा है, तो आप ठंडी के टाइम क्या कर सकते हो कि आप ठंडी के टाइम पे ठंडे पानी से नहाना स्टार्ट करो। और जितनी भी हम अपने आप को लग्जरी और कंफर्ट्स दे के रखे हैं ना, वो कंफर्ट से आप थोड़ा थोड़ा अपने आप को निकालने की कोशिश करो। जितना आप थोड़ा टफ बनोगे, स्ट्रगल करोगे ना, उतना आपको वो चीज़ डेवलप करेगी, आपको मेंटली टफ बनाएगी और फिजिकली भी टफ बनाएगी। इनफैक्ट ये जो ठंडे पानी से नहाने का रिचुअल है, जो चीज़ होती है ना, वो बहुत ज़्यादा फायदेमंद भी होती है, जिसे हाइड्रोथेरेपी भी बोला जाता है। लाइक कोबी ब्रायंट जो कि बहुत बड़े प्लेयर है, स्पोर्ट्स प्लेयर है, वो भी ये चीज़ को करते हैं, ठंडे पानी में नहाते हैं। और प्लस मैंने भी देखा दो तीन जगह वीडियो देखा था कि लाइक रोनाल्डो और ये सारे लोग क्या करते थे कि बर्फ़ का पूरा पानी रहता है, उसके अंदर लोग जानबूझ के बर्फ़ के पानी में जाते हैं। और ये चीज़ बोला गया था कि लाइक उनके मसल रिकवरी और कई सारी चीज़ों में ये चीज़ बहुत हेल्प करती है उनके हार्ट के लिए और कई सारी चीज़ों के लिए ना ठंडे ठंडे पानी में नहाना बहुत अच्छा होता है। मैं भी कई बार ऐसा देखता हूँ लोग आजकल बहुत ज़्यादा ना गीजर पे गर्म पानी पे डिपेंडेंट होने लग गया है नहाने के लिए, ऐसा हो, हो रहा है थोड़ा धीरे धीरे।
आप लोग ट्राई करो कि नहीं, आप एकदम गर्म पानी से हमेशा मत नहाते रहो, अपने आपको बॉडी को नर्म मत बनाओ, ठंडे पानी से नहाओ, ये आपको एनर्जेटिक रखेगा, आपकी इम्यूनिटी को भी ये चीज़ स्ट्रॉन्ग बनाती है। ऐसा मैंने कोई तो स्टडीज में देखा था कि इम्यूनिटी पे भी ये इफेक्ट करता है। अभी अपाचे इंडियंस का एक और एग्जाम्पल देता है, Tai Lopez बताते हैं कि Apache Indians they are the toughest, one of the toughest people on the planet earth. वो लोग क्या करते हैं कि वो लोग अपने बच्चों को कैसे ट्रेन करते हैं, जो छोटे बच्चे आप टीनेजर टीनेजर्स बोल सकते हो, उनको क्या करते थे पता है, रेगिस्तान वाली जगह पे जहाँ पे वो लोग रहते हैं, रेगिस्तान एकदम गर्मी वाली जगह पे वो लोग क्या करते हैं, टीनेजर्स बच्चों को दस माइल, दस माइल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, लाइक टेन किलोमीटर से ज़्यादा ही होते हैं माइल्स, तो दस माइल्स भगवाते थे बच्चों को मुंह में पानी रख के, मुंह में पानी भर के रखना है, दस माइल्स भागना है और दस माइल भागने के बाद वो पानी को आपको थूक देना है। ऑब्वियसली आप भागोगे तो आपको बहुत ज़्यादा प्यास लगी, आपको पीने का मन करेगा, लेकिन नहीं, उनको ऐसा टफ बनाने के लिए कि लाइक पानी मुंह में स्टिल पीना नहीं है, आपको पूरा रेस कंप्लीट करके थूकना है उसे। मेरी बीवी ने मेरे लिए पानी लेके आई है, बस एक बॉटल बहुत है, इतना नहीं पी पाऊंगा मैं। पानी की बात चल रही थी, अभी मैं पानी से रिलेटेड बातें कर रहा था। यहाँ पे हम देखो दो दो बॉटल पानी की पड़ी हुई है। हाँ अभी खैर वही बात यही है कि अभी एक्सट्रीम में हाँ मैं तो नहीं कर सकता ये चीज़, बट अगेन हमें आपको थोड़ा टफ बनाना चाहिए। अगर आप टफ बनोगे तो क्या होगा, टफ बनने के रिवॉर्ड्स अनगिनत है और उसके पनिशमेंट क्या है, पनिशमेंट यही, अगर आप टफ नहीं बनोगे तो ज़िंदगी में जो भी चीज़ें आप चाहते हो ना वो चीज़ें आपको शायद ही मिलेगी, बहुत मुश्किलें मिलेगी, इसलिए टफ बनना बहुत ज़रूरी है। वो शैरन मॉरन जो कि inheritance बुक के ऑथर है वो बताते हैं कि हमारे बोन में है ना ऑस्टियोक्लास्ट ऑस्टियोब्लास्ट करके एक चीज़ होती है, सेल्स होते हैं जो यूज़ में आते हैं, हमारे बोन्स को लिटरली वो चीज़ ब्रेक करती है और फिर वापस से वो बोन्स को हमारे बनाती है ना। इससे रिलेटेड मतलब क्या है, देखो जब तक हमें ना अपने बोन्स को अपने हड्डियों को यूज़ नहीं करेंगे तो हड्डियाँ बहुत कमज़ोर होती जाएगी। Tai Lopez अपना एग्जाम्पल देते हैं कि लाइक ना वो बास्केटबॉल खेलते थे पहले, तो जब वो प्रैक्टिस करते थे अपनी बोन्स पे प्रेशर आता था तब उनके बोन्स स्ट्रॉन्ग थे ऑस्टियोक्लास्ट ऑस्टियोब्लास्ट की वजह से। बट ना फिर उन्होंने वो काहिल हो गए, थोड़े लेजीनेस आ गई उनके अंदर, दो तीन साल वो नहीं खेले, तो दो तीन साल नहीं खेले तो क्या हुआ पता है, दो तीन साल बाद उनका एक दोस्त जिनके साथ वो पहले बास्केटबॉल खेलते थे वो जब आया, उसके साथ जब उन्होंने खेलना स्टार्ट किया बास्केटबॉल, तो खेलते खेलते में उनका जो एंकल था ना वो टूट गया, लिटरली उनकी हड्डी बाहर निकल गई, उनकी हड्डी कमज़ोर हो चुकी थी because वो अपनी हड्डियों का यूज़ ही नहीं कर रहे थे। आजकल देखना, आजकल बहुत से लोगों की हड्डियाँ बहुत जल्दी कमज़ोर हो रही है, लाइक लिटरली लोगों की कमर दुखती है, हड्डियाँ दुखती है, पैर दुखते हैं, हाथ दुखते हैं, हड्डियों में दर्द होता है। क्यों दर्द होता है? Because हम लोग की हड्डियाँ कमज़ोर होते जा रही है। हम लोग क्या कर रहे हैं, अपनी हड्डियों का अपनी बॉडी का यूज़ ही नहीं कर रहे हैं। जब हम चलते हैं, भागते हैं, जंप करते हैं, मतलब ऐसे अपनी बॉडी का यूज़ करते हैं, कुछ टफ एक्टिविटीज़ करते हैं, तो क्या होता है हमारी हड्डियाँ ना ब्रेक होती है लिटरली। तो हर दिन होता है, आप अगर जाके पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा, हड्डियाँ ना हमारी हर दिन क्या होता है थोड़ा बहुत ब्रेक होती है और हर दिन थोड़ा रिपेयर होते रहती है, बनते रहती है, जिससे हड्डियाँ स्ट्रांग होती है। सेम वो गोज विद the muscles, जब मसल्स को आप टायर करते हो तो मसल्स टायर होते हैं फिर, लेकिन वो वापस से स्ट्रॉन्ग मसल्स डेवलप होते हैं एक बार टूटने के बाद। सिमिलरली हमारी हड्डियाँ भी है ना, जब आप उसके ऊपर प्रेशर डालते हो और कुछ चीज़ें करते हो तो ऑस्टियोक्लास्ट ऑस्टियोब्लास्ट की वजह से हमारी हड्डियाँ जो होती है ना वो और स्ट्रांग होते जाती है। बट अगर हम यूज़ नहीं करेंगे तो हमारी हड्डियाँ वीक होगी, हमारी बॉडी वीक होगी। इसलिए आपको यूज़ करना है, अपने ऊपर थोड़ा टफनेस, अपने ऊपर थोड़ा प्रेशर डालो, वो प्रेशर आपको ग्रो करने में बहुत हेल्प करेगा। देखो आजकल की हमारी जो सोसाइटी है ना वो बहुत ज़्यादा सॉफ्टनेस की तरफ नरम बनते जा रही है। अगर एसी नहीं है तो चलता नहीं है, अगर ठंडी में गीज़र के बिना नहीं चलता है, गर्मी में एसी के बिना नहीं चलता है, और थोड़ा बहुत भी चलना पड़ गया तो लाइक बिना रिक्शे के नहीं चलेगा और सबको नहीं बोल रहा, मैं भी खुद को भी बोल रहा हूँ ये चीज़। आजकल हम लोग के लिए भी ये चीज़ कितनी वो होती जा रही है कि बिना अगर गाड़ी नहीं रहेगी तो चलना बहुत मुश्किल है। थोड़ा सा पाँच दस मिनट चलने बोले तो थक जाते हैं हम लोग, चलना नहीं, जमता ही नहीं चलने मन ही नहीं करता है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हो रही है ना जो हमारी कन्वीनियंस लेवल को तो बहुत बढ़ा रही है but as a human as a physically और मेंटली हमें वीक बनाते जा रही है ये चीज़। जो चीज़ Tai Lopez बोलते हैं कि नहीं करना चाहिए, हमें हमें टफनेस की तरफ़ जाना चाहिए, ऐसे नरम बनते रहेंगे ना तो हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेगी। जो हमारी स्ट्रेंथ होती है ना, उसका एक बहुत ही अच्छा सा कोट है कि यूज़ it और लूज इट अगर हम उसको यूज़ नहीं करेंगे तो हम उसको लूज कर देंगे। देखो, गाँव के जो लोग होते हैं, उन्होंने पहले भी बताया कि गाँव के लोग बहुत स्ट्रांग होते हैं because वो लोग अपनी स्ट्रेंथ को, अपनी एनर्जी को यूज़ करते हैं। अपनी बॉडी को लोग अच्छे से यूज़ करते हैं, इसलिए उनकी जो बॉडी होती है वो स्ट्रांग होती है। बट हम लोग जो शहर के लोग हैं, ज़्यादातर हम लोग अपनी बॉडी का इतना इस्तेमाल नहीं करते हैं। हम लोग ज़्यादा चलते नहीं है, ज़्यादा भागते नहीं है, ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटीज़ नहीं करते हैं। हाँ थोड़ा बहुत जिम विम जाते हैं, मैक्सिमम तो जिम भी नहीं जाते हैं। तो जिसकी वजह से क्या होता है, हमारी बॉडी है ना फिजिकली बहुत वीक होते जा रही है। और ये चीज़ सच में मतलब बीमारियाँ बढ़ेगी लिटरली ना आप बोल सकते हो कहीं ना कहीं शॉर्ट सेंस में नहीं लॉन्ग टर्म में ही हमें बहुत जल्दी आप बोल सकते हो मरने के लिए रेडी कर रही है, हम बहुत जल्दी वीक होकर मर सकते हैं इस चीज़ से। हाँ मैं थोड़ा एक्सट्रीम में बोल रहा हूँ बट यही बात है कि हाँ जितना आप वीक बनोगे उतना आप सर्वाइव ही नहीं कर पाओगे। स्ट्रॉन्ग लोग ही सर्वाइव करते हैं वीक लोग सर्वाइव नहीं कर पाते हैं। इसलिए प्लीज़ ज़रूरी है कि आप एक स्ट्रॉन्ग इंसान बनो बोथ मेंटली और फिजिकली और स्ट्रॉन्ग बनने के लिए क्या करना पड़ेगा? आपको प्रेशर डालना पड़ेगा। ज़्यादा नहीं एक्सट्रीम में मत डालो एक्सट्रीम में कोई भी चीज़ करते हो तो टूट जाएगा। थोड़ा बहुत प्रेशर अपने दिमाग पर भी डालते रहो, काम का प्रेशर थोड़ा बहुत स्ट्रेस होता है ना जो अच्छा है, थोड़ा बहुत वैसी प्रेशर आप अपनी बॉडी पे भी डालते रहो, आप एक्सरसाइज करो, आप चलो, फिरो, कूदो, जितना आप बॉडी का यूज़ करोगे, जितना माइंड का यूज़ करोगे, जितना उसे प्रेशर में डालोगे धीरे धीरे करके कंट्रोल्ड वे में, उतना आपकी बॉडी स्ट्रांग होगी, आप टफ बनोगे और आप ज़्यादा सर्वाइव कर पाओगे। फिजिकली भी सर्वाइव कर पाओगे, फाइनेंशियली भी, और आप हैप्पीनेस के हिसाब से भी आप अच्छे से सर्वाइव कर पाओगे। वरना आप डिप्रेस रहोगे, पैसे भी नहीं रहेंगे, खुशियाँ भी नहीं रहेंगी, रिलेशनशिप भी नहीं रहेंगे, अगर आप एक बहुत सॉफ्ट इंसान बनकर रहते हो तो। टफनेस की अगर बात करें तो स्पार्टन्स का एग्जाम्पल देते हैं कि स्पार्टन्स में क्या होता था पता है? स्पार्टन वाले लोगों को रैंडमली कोई भी स्पार्टन को लिया जाता था और उनको विप किया जाता वो चाबुक होती है ना, चाबुक से लिटरली कोई भी रैंडम स्पार्टन्स को लिया जाता था, उसको मारा जाता था। ऐसा नहीं कि स्पार्टन कोई गलती की इसलिए मारा जा रहा है, नहीं, उनको बस ऐसा एक, एक टफ एनवायरनमेंट वो लोग बिल्ड करके रखते थे। और क्या करते थे कि जो स्पार्टन्स लोगों को मारते थे, इतना मारते थे कि कई बार ऐसा होता था कि स्पार्टन्स जो लोग कमजोर होते थे ना थोड़े बहुत, वो लोग मर जाते थे, इतना मारा जाता था। और ये चीज़ किसी पनिशमेंट के लिए नहीं करी जा रही थी, बस एक रूल सेट करने के लिए, एक एनवायरनमेंट कि हम लोग यहाँ पे टफ लोग रहते हैं। और स्पार्टन्स, इसीलिए ही स्पार्टन्स की आज भी बात हो रही है, इतने साल, इतने हिस्ट्री में स्पार्टन्स लोग ने अपना नाम छोड़ के गए बिकॉज वो लोग इतने टफ थे। पूरी मूवी बनी है थ्री हंड्रेड, आपने देखी होगी, मैंने तो देखा, मुझे बहुत अच्छी लगी थी वो मूवी। उसके अंदर बताया गया कि कैसे स्पार्टन्स जो थे वो इतने टफ थे, इतने मजबूत लोग थे ना, एकदम मैनली लोग थे, जो लोग मरने से नहीं डरते थे, जो लोग किसी भी चीज़ से नहीं डरते थे। ये चीज़ काफ़ी अट्रैक्टिव है ना। आप लोग बोलेंगे मैं तो बहुत एक्सट्रीम में बात कर रहा हूँ, लेकिन सच बोलो, सच एकदम Tai Lopez एग्जाम्पल देता, आप खुद ही सोचना। समझो आप एक सुनसान रास्ते से कहीं पे जा रहे हो और वहाँ पे समझो कुछ लोग आते हैं, चोर आते हैं जो आपकी लाइफ को लिटरली आपको चोरी करना चाहते हैं, आपको मारना चाहते हैं। ऐसे टाइम पे आप क्या चाहोगे? दो इंसान है, एक इंसान है जो एकदम नरम इंसान है, जो एकदम फिजिकली वीक है, आप बोल सकते हो एकदम पतला सा है, उसके अंदर ज़रा भी जान नहीं है, और दूसरी तरफ एक ऐसा इंसान है जो एकदम स्ट्रांग है, देख के उसको बोल सकते हैं कि शायद उसके चेहरे पे निशान है, मार्क्स स्कार्स है, आप बोल सकते हो निशान है, गोली का निशान है या फिर चक्कू के निशान है, एक तरफ वो है, तो आप किससे हेल्प मांगोगे? आप उस कमज़ोर इंसान की हेल्प मांगोगे या फिर उस मजबूत इंसान के पास जाओगे उसकी हेल्प मांगने की कोशिश करोगे? ऑब्वियसली आप ट्राई करोगे कि वो जो स्ट्रॉन्ग इंसान है, जिसने बहुत सारे लड़ाइयाँ देखी है, जिसने लड़ा है, जो बहुत टफ है, आप उसके पास जाओगे, उससे हेल्प मांगोगे, राइट। Tai Lopez बताता है यूएसए में एक स्टेटिस्टिक्स है कि हर साल ना दो मिलियन लोग असॉल्ट असॉल्ट किया जाता है, दो मिलियन लोगों पे असॉल्ट होता है। लाइक ऐसे यूजुअली किस पे होता है? जो लोग वीक है वो लोगों को ही ज़्यादा असॉल्ट किया जाता है, जो लोग स्ट्रांग होते हैं उनसे उन पे कमी होता है कंपेरेटिवली, और जो स्ट्रांग लोग हैं वो लोग कुछ ना कुछ कर सकते हैं, वीक लोग कुछ नहीं कर पाएंगे, उन लोग को सरेंडर ही करना पड़ेगा। अब देखो Tai Lopez ऐसा नहीं बोलते कि आपका एकदम सेंसिटिव बनना बुरा ही है, नहीं कि आप सेंसिटिव बनोगे तो वो खराब ही होगा, नहीं, ऐसा नहीं है। सेंसिटिव लोगों के अंदर भी एक अलग क्वालिटीज़ होती है, वो लोग अलग लेवल पर लोगों से कनेक्ट कर पाते हैं, उनके अंदर कुछ अलग अच्छाइयाँ होती है, बट टफ बनने का भी अलग ही रिवॉर्ड्स है, और वो रिवॉर्ड्स बोल सकते हो अपना टफ दुनिया में जीने के लिए ना, वो जो टफ बनना भी बहुत अच्छा है। तो आप देखो आपको क्या सही लगता है, क्या गलत लगता है, बट ज़्यादातर ट्राई करो कि आप अपने आप को थोड़ा टफ बनाओ, हमेशा एकदम सेंसिटिव बन के मत रहो, टफनेस आपके अंदर होनी ज़रूरी है। एक और स्टेटिस्टिक्स Tai Lopez बताते हैं कि आपके ऑड्स अपने थर्टी में पहुँचते पहुँचते ना, ऑड्स ऐसा बताते हैं कि हर तीन में से एक बंदा एटलीस्ट तीन से छः महीने के बेड रेस्ट पे आएगा तीस साल के अंदर। मतलब बेसिकली ऐसा ज़्यादा होने के चांसेस कब है? जब हम लोग बहुत वीक हो, जबकि अगर हम स्ट्रांग रहेंगे तो हमारे जो ऑड्स है ऐसा होने के कम हो जाएंगे। देखो आज का टाइम जो है ना वो बहुत ज़्यादा कॉम्पिटिटिव है। अगर लोग देखो बोलते हैं, वैसे तो बोला जाता है कि नहीं कॉम्पिटिशन कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, बट सच तो ये है कि हाँ कॉम्पिटिशन है, कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन आपको अगर आप बड़ी चीज़ करने जाओगे ना लाइफ में, अगर आप बड़ी कंपनी फॉर्म करने जाओगे, अगर आप ज़्यादा पैसे कमाने जाओगे, बड़े विजन अगर आप रखते हो ना, तो आपको कॉम्पिटिशन मिलेगा ही मिलेगा। और कहीं ना कहीं वो कॉम्पिटिटिवनेस अगर आप पॉजिटिवली लेते हो तो वो कॉम्पिटिटिवनेस आपको आगे बढ़ने में भी हेल्प करेगी। एक इंसान जो थोड़ा नर्म है और एक इंसान थोड़ा टफ है, तो यूजुअली क्योंकि दुनिया इतनी कॉम्पिटिटिव है, इसलिए क्या होगा, जो थोड़ा टफ इंसान होगा ना उसके सर्वाइव करने के चांस थोड़े बढ़ जाएंगे। हाँ ऑब्वियसली बहुत सी चीज़ें मैटर करती है, इतना ब्लैक एंड वाइट नहीं है कि आप बस टफ बनोगे तो आप सर्वाइव कर लोगे, जीत जाओगे, ऐसा कुछ नहीं है। बट अगेन बात ये है कि कॉम्पिटिटिव वर्ल्ड में हमारा थोड़ा मोटी चमड़ी होना अच्छा होता है, लोग आपको बुरा बोल सकते हैं, बहुत सी चीज़ें कर सकते हैं जो अगर आप वीक रहोगे, बहुत सेंसिटिव रहोगे तो वो चीज़ शायद आपको दबा देगी, आपको वो आपके गोल्स अचीव करने नहीं देगी। इसलिए थोड़ा टफनेस होना बहुत ज़रूरी है। अब ये सब चीज़ करने के लिए आप क्या छोटी छोटी चीज़ें Tai Lopez बोलते हैं करो कि आप एक दिन ट्राई करो कि आप एक दिन बिना मोबाइल के जियो। आप अपने मोबाइल को किसी अपने फ्रेंड के, मतलब अपनी मे बी अपनी वाइफ को दे दो, या फिर किसी खास अपने माँ बाप को दे दो, किसी को दे दो कि इमरजेंसी में कुछ कॉल है तो वो उठा लेवे, लेकिन बिना उसके जीना सीखो। बट आजकल हम लोग इतने नर्म हो गए ना कि बिना मोबाइल के हम लोग जी ही नहीं पा रहे हैं। तो ऐसे धीरे धीरे अपने ब्रेन को रिवायर करो, आप अपने टफ चीज़ें करना स्टार्ट करो, बिना मोबाइल के चार घंटा रह के दिखाओ, छः घंटा, एक दिन ट्राई करो कि बिना मोबाइल के रह कर दिखा सको आप। देखो टेक्नोलॉजी यूजुअली क्या होती है ना, जब स्टार्ट में आती है ना तो टेक्नोलॉजी वो हमारा फ़ायदा ही करती है मैक्सिमम टाइम, लेकिन एक टाइम बाद टेक्नोलॉजी क्या करती है कि हमारा नुकसान करने लग जाती है जब हम उसे ओवर यूज़ करने लग जाते हैं। पहले तो क्या होता है स्टार्टिंग में हम टेक्नोलॉजी को चलाते हैं, लेकिन एक टाइम ऐसा आ जाता है कि टेक्नोलॉजी फिर हमें चलाने लग जाती है। आपका मोबाइल आपको नहीं चलाना चाहिए, आप अपने मोबाइल को चलाना चाहिए।
और वो करने के लिए आप कैसा रिवायर करो, हमेशा बस बार बार कुछ भी हुआ, थोड़ा भी अनकंफर्टेबल लग रहा है, फटाक से मोबाइल उठा लिया, नहीं ऐसा मत करो। थोड़ा अनकंफर्टेबल सिचुएशन को फेस करो, थोड़ा प्रेशर को फेस करो, लोगों से बात करो। ये सब अनकंफर्टेबल सिचुएशन है ना आपको स्ट्रांग बनाएगी, आपको ना हमेशा डर डर के नहीं रहोगे, आप थोड़े कॉन्फिडेंस आएगा और कॉन्फिडेंस आएगा तो आप बड़ी बड़ी चीज़ें कर पाओगे। और ये सब चीज़ें छोटी छोटी चीज़ों से आप स्टार्ट कर सकते हो कि मोबाइल यूज़ करना कम कर दो, एसी का यूज़ करना कम कर दो, हमेशा एलिवेटर का यूज़ करना कम कर दो, स्टेयर्स का यूज़ करना स्टार्ट कर दो, थोड़ी बहुत दूर जगह जाने का ज़रूरी नहीं कि हमेशा गाड़ी ही करो, पैदल चले जाओ, मतलब थोड़ा अपने आप को टफ बनाने की तरफ फोकस करो, धीरे धीरे छोटी छोटी चीज़ें करो, वो धीरे धीरे क्या होगा, छोटी छोटी चीज़ें कंपाउंड होगी, मच मोर स्ट्रांग बन पाओगे आज के इस टाइम में जहाँ पे बहुत सारे लोग बहुत वीक बनते जा रहे हैं। देखो याद रखो, पॉजिटिव साइकोलॉजी बोलती है कि अगर आपको ज़िंदगी में ना हैप्पीनेस चाहिए ना तो आपको एडवर्सिटी भी चाहिए ही होगी। अगर आपकी ज़िंदगी में सिर्फ खुशियाँ रहेंगी, ज़रा भी प्रेशर कभी रहेगा ही नहीं ना, तो क्या होगा, आपकी हैप्पीनेस भी जो होगी ना वो कम हो जाएगी। जबकि अगर आपकी ज़िंदगी में एडवर्सिटी आती है, प्रॉब्लम्स आती है, परेशानियाँ आती है, कुछ खराब चीज़ें होती है ना जो आपको पेन देती है, तकलीफ देती है, प्रेशर देता है, तो वो चीज़ आपकी ज़िंदगी में आपकी हैप्पीनेस, आपको शॉर्ट टर्म में वो चीज़ खराब लगेगी, लेकिन लॉन्ग टर्म में ना बोला जाता है, साइकोलॉजी बताती है कि वो चीज़ हमारी हैप्पीनेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बुरा वक्त आता है ना, हम फेस करते हैं, एक इंसान जब बुरा वक्त फेस करता है ना, उसको ही अच्छे वक्त की कदर समझ में आती है, उसको ही अच्छे वक्त में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। जबकि हमेशा जिस इंसान की अच्छी अच्छी लाइफ ही चल रही है ना, उसको मज़ा नहीं आता। वो लोग क्या करते हैं यूजुअली देखना, जो लोग बहुत ज़्यादा अमीर होते हैं वो लोग फिर ड्रग्स में लग जाते हैं और दुनिया भर की फालतू चीज़ें करने लगते हैं, because उनको वो खुशियाँ ही नहीं मिलती है, उनकी ज़िंदगी में इतनी एडवर्सिटीज़, इतनी प्रॉब्लम्स ही नहीं होती है। इसकी वजह से वो लोग क्या यहाँ वहाँ भटकते हैं, अलग अलग चीज़ें करते हैं खुशियाँ पाने के लिए। जबकि नॉर्मल अगर आप एक इंसान है जिसकी ज़िंदगी में बहुत परेशानियाँ हैं, वो इंसान के लिए खुशी अचीव करना कंपेरेटिवली काफ़ी ईजी हो जाता है कि अगर वो थोड़े बहुत चीज़ें भी कर ले, कहीं थोड़ा सा घूमने भी चले गया तो भी उसको हैप्पीनेस मिलेगी। तो ऐसी याद रखो कि एडवर्सिटीज़, प्रॉब्लम्स, प्रेशर, स्ट्रेस, ये सारी चीज़ें ना शायद आपको ख़राब फील कराएगी, लेकिन वो ख़राब फील करना बहुत ज़रूरी है अगर आप हैप्पीनेस के साथ ज़िंदगी जीना चाहते हो तो। जेफ बेजोस का डायलॉग पर एग्जाम्पल देते हैं, शायद उन्होंने पक्का नहीं पता, लेकिन उन्होंने बोला कि ऐसा बहुत सा टाइम था जब जेफ बेजोस ना एलिवेटर यूज़ ही नहीं करते थे, वो सिर्फ स्टैर्स का यूज़ करते थे, चल के जाते थे। Tai Lopez बताते कि आप कभी कभी तो बहुत बार ऐसा होता है कि हमें नींद नहीं आती है, सोने का मन नहीं करता है। एक इंसान के बारे में वो बता रहे थे Tai Lopez, जिसने ना ग्यारह दिन तक वो लड़का जो था उसने शायद Guinness book of world record में नाम था, अभी नहीं पता है, पहले के टाइम की बात है, तो उसका ग्यारह दिन वो बिना सोए रहा था। ना ये चीज़ ऑब्वियसली नहीं करना चाहिए, लॉन्ग टर्म ये करोगे तो आपके दिमाग में इफेक्ट आएगा। बट Tai Lopez बोलते हैं कि नहीं, अगर एक बार उसने किया था जिसके वजह से उसके बाद उस, उसने वापस नॉर्मल रिकवर कर लिया, उसकी बॉडी रिकवर कर ली। तो कई बार ऐसा लगता है कि नहीं सोएंगे नहीं तो हमारे साथ बहुत बुरा हो जाएगा, कि लाइक ज़्यादा नींद नहीं मिलेगी तो हम बहुत प्रॉब्लम में आ जाएंगे। लॉन्ग टर्म में हमेशा होता रहेगा तो प्रॉब्लम होगी, बट कभी कभी अगर आपको नींद नहीं आती, कभी कभी आप सोते नहीं हो, कभी कभी आप अपने आप को स्ट्रेच कर लेते हो, तो इतना इशू नहीं होगा। Tai Lopez बोलते हैं मैंने खुद चौबीस चौबीस घंटे काम किए हैं, और ऐसा नहीं कि मैं हमेशा करता था, बट कभी कभी किए, मैंने अपने दिमाग को उतना स्ट्रेच किया है। और ये सब चीज़ें जब आप करते हो ना, अपने आप को थोड़ा टफ बनाते हो, जब अपनी बॉडी को जो चाहिए, जो आपके कंफर्ट जोन को चाहिए, उससे हटके जब चीज़ करते हो ना, तो आपको ना और ज़्यादा आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी में आपका कंट्रोल बढ़ रहा है। और जब आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी का कंट्रोल बढ़ रहा है ना, तब आपकी लाइफ में हैप्पीनेस भी बढ़ेगी। MARTIN SELIGMAN जो है वो बोलते हैं कि ज़्यादातर लोगों को डिप्रेशन क्यों होता है? बिकॉज़ उनको लगता है कि उनकी चीज़ें उनके कंट्रोल में नहीं है, कुछ भी चीज़ वो कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं और उनका जो एनवायरनमेंट है वो कंट्रोल में नहीं आ रहा है। लेकिन क्या होगा अपोजिट में, आपको अगर जब चाहिए कि आप कंट्रोल कर पाओ तो आपको अपने आप को कंट्रोल करना पड़ेगा। अपने आप को कंट्रोल कर सकते हो कंफर्ट जोन से हटा के। जब आप टफ चीज़ें करोगे, अलग अलग चीज़ें करोगे ना, कंफर्ट से हट के चीज़ें करना स्टार्ट करोगे तो आपको लगेगा आपका एनवायरनमेंट, आपकी बॉडी, आप खुद अपने कंट्रोल में आ रहे हो, जिसके वजह से आप टफ बनना स्टार्ट करोगे, आपकी जिंदगी में हैप्पीनेस आएगा, डिप्रेशन से आप दूर भागोगे बिकॉज आप कंट्रोल कर रहे हो। तो जब भी आपका ऐसा दिल करता है कि यार ये चीज़ मुझे नहीं करने का, मेरा मन नहीं कर रहा है ये चीज़ करने का, तब तो आपको और वो चीज़ करना चाहिए, बिकॉज तब आप और ज़्यादा चीज़ें को अपने कंट्रोल में लेके आ रहे हो। जब आप चीज़ों को अपने कंट्रोल में लेके आना स्टार्ट करोगे तो डिप्रेशन, स्ट्रेस, ये सारी चीज़ें ना एक टाइम बाद आपको खत्म होना स्टार्ट हो जाएगी। और ये सब चीज़ें क्या करेगी, आपके दिमाग में थोड़ा प्रेशर डालेगा। जैसे कि मोटापा कम करने के लिए आपको भागना पड़ता है, एक्सरसाइज करनी पड़ती है तो आपका मोटापा कम होता है। वैसे ही जो हमारे दिमाग का फैट है, जो गंदगी है ना, वो सबको अगर आप स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो, दिमाग को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हो, दिमाग का फैट बंद करना चाहते हो, तो आपको ऐसा धीरे धीरे अपने दिमाग को चैलेंज करना चाहिए, उसको उसके कंफर्ट जोन से हटाना चाहिए। आपका शायद मन नहीं कर रहा होगा बुक पढ़ने का, बट फिर भी पढ़ो। उसको DOPAMINE DETOX भी बोलते हैं, आजकल के टाइम पे बहुत फेमस है कि आप है ना, अगर आप जाके बैठो एक घंटा, हाँ बोर होएगा, खराब लगेगा, लेकिन वो खराब वाली फीलिंग को लो। जितना आप वो चीज़ करोगे उतना आपको अच्छा लगेगा, आप आपकी ज़िंदगी आपके कंट्रोल में आएगी, उतना आप मेंटली स्ट्रांग बनोगे, फिजिकली स्ट्रांग बनोगे, हर चीज़ में आपका बहुत ज़्यादा फायदा होगा। देखो अगेन ऐसा कि आपको एक ही दिन कल ही जाके हर चीज़ बदल देना है, कल ही आप जाके अपने ऊपर पूरा प्रेशर डाल दो, ऐसा नहीं है। आप अठारह मंथ, जैसे कि Tai Lopez बार बार बोलते हैं, मैं भी बोल रहा हूँ इस पूरे कोर्स में कि अठारह महीने के लिए गोल सेट करो, अठारह महीने में धीरे धीरे अपने आप को चेंज करो, टफ बनाते जाओ। जैसे बिना एयर कंडीशन के रहना, ज़मीन पे सोना, वॉक करना, पुशअप्स करना, कोई भी बोरिंग सी बुक पढ़ना, शहर के कंफर्ट से हट के गाँव खेड़े में जाना, कैंपिंग करना, ऐसे टफ जगहों पर रहना, ये सारी चीज़ें क्या करेगी, आपको मेंटली स्ट्रांग बनाएगी। आप जाके किसानों के साथ काम करो, किसान लोग बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं। अगर हो सके, अगर आप हर, हर इंसान के मेरे को लगता है गाँव होता है, गाँव में अगर आपके कोई जो लोग फार्मिंग करते हैं, खेती बाड़ी करते हैं, जाके थोड़ा बहुत वो ट्राई करने की कोशिश करो। जैसे कि Tai Lopez का बताऊँ तो Tai Lopez देखो वैसे तो मिलियनर, मल्टी मिलियनर है, बहुत पैसे कमा रहे हैं, बहुत सारी कंपनीज खरीद रहे हैं, बट है ना वो है ना शहर से हटके फार्म में जाते हैं, वहाँ पे जाके खेती करते हैं और नेचर के साथ टाइम स्पेंड करते हैं। ये चीज़ उन्हें बहुत अच्छा फील कराती है। मतलब आप भी अगर आपको चांस मिलता है गाँव वाँव जाने का तो गाँव जाना, गाँव में जाके थोड़ा मेहनत करना, उधर की लाइफ जीने की कोशिश करना, आपको पता चलेगा कि लोग कितना टफ है। अब बिजनेस से रिलेटेड टफनेस की बात करें तो देखो बिजनेस में जब भी आप बिजनेस करने जाओगे आपको फेलियर्स फेस करने पड़ेंगे, कभी ना कभी फेलियर फेस करना पड़ेगा ही। और उस फेलियर को आप फेलियर की तरह मत देखो, फेलियर को ना उस कार की तरह देखो। स्कार्स मतलब देखो जो लोग है ना जंग पे जाते हैं, लड़ने जाते हैं, वो लोग को निशानी मिलती है, स्कार्स मिल जाते हैं कई बार चेहरे पे, बैक पे, और वो चीज़ काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख के आती है, लाइक काफ़ी दिखाती है कि हाँ इस इंसान ने टफ जिंदगी जी है। तो वैसे ही जब फेलियर मिलता है, जब भी फेलियर मिलता है तो उसको आप एक स्कार की तरह देखो जो आपको मिला है, जो आपको स्ट्रॉन्ग बना रहा है आगे और अच्छे से बिजनेस करने के लिए। TONY ROBINS का एक फेमस कोट भी है जो Tai Lopez बताते हैं कि when we win we party, but when we lose we ponder. मतलब बेसिकली जब हम लूज करते हैं तो हम सोचते हैं, और जब एक इंसान सोचना स्टार्ट करता है ना, सोचने से सब कुछ बदलता है। सोचता है तभी उसको आइडियाज आते हैं, तभी उसको समझ में आता है कि चीज़ें और कैसे बेटर तरीके से कर सकते हैं। TONY ROBINS बोलते हैं कि फेल होना ज़्यादा बेटर है हमेशा सक्सीड होने के। हमेशा सक्सीड करोगे तो सिर्फ PARTY करते रहोगे, ग्रो नहीं करोगे। लेकिन जब आप फेल होगे तब आप ग्रो करना सीखोगे, आप सही डायरेक्शन पकड़ना सीखोगे और ग्रो करके आप खुद भी अपनी लाइफ पे इंपैक्ट करोगे और दूसरों की ज़िंदगी में भी बहुत ह्यूज लेवल पे इंपैक्ट करोगे। कई बार देखो ना, लोग है ना कॉन्फ्लिक्ट से बहुत ज़्यादा डरते हैं, आर्ग्यूमेंट से बहुत ज़्यादा डरते हैं। Tai Lopez बोलते हैं नहीं, ऐसा नहीं कि आप एकदम झगड़ेलू इंसान बन जाओ और हमेशा लड़ते रहो, लेकिन हमेशा सिर्फ आर्ग्यूमेंट्स को, कॉन्फ्लिक्ट से बस भागने की कोशिश मत करो। कई बार आप जब कॉन्फ्लिक्ट के अंदर जाओगे ना तो वो चीज़ आपको ग्रो करेगी। हाँ, आपको बुरा लगेगा, शायद सामने वाले को बुरा लगेगा, दोनों को खराब लगेगा, लेकिन वो दोनों को ग्रो भी करेगी, इंसान को ग्रो भी करेगी। बट हाँ, याद रखो ये चीज़, प्लीज़ एक्सट्रीम में कोई भी चीज़ मत करना। एरिस्टोटल बोलते हैं कि आपको ना जिंदगी में बैलेंस रहना बहुत ज़्यादा जरूरी है, हर चीज़ का बैलेंस समझो। Tai Lopez फिर अलेक्जेंडर का एग्जाम्पल देते हैं। वो बोलते हैं कि देखो अलेक्जेंडर थे, जो उनके डैडी थे, वो लोग बहुत ज़्यादा टफ थे, ये लोग टफ लोग थे, इसीलिए लोग पूरी दुनिया को कॉन्कर कर पाए। कहीं ना कहीं अलेक्जेंडर ने दुनिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा पूरा कॉन्कर कर लिया था। क्यों वो लोग इसलिए कर पाए थे? Because वो बहुत सॉफ्ट थे? नहीं, because वो बहुत ज़्यादा टफ थे। वो एग्जाम्पल देते हैं एरिस्टोटल के जो फादर थे, उन पर लिटरली उनके आँख में एरो मार दिया गया था, स्टिल वो एरो लगने के बाद भी वो जंग पे गए, लड़ रहे थे। उनका पैर तोड़ दिया गया था, फिर भी वो टूटने के बाद भी वो जंग पे गए थे, लड़ रहे थे। फिर एरिस्टोटल का एग्जाम्पल दिया गया था कि वो एक बार कहीं इंडिया के आसपास ही कहीं तो जंग कर रहे थे, तो है ना कैसा वो कुछ वॉल बनी हुई थी और है ना वो लोग चढ़ रहे थे वॉल पे, और वॉल के उस पर सब सारे सिपाही थे जिनसे उनको लड़ना था। जब वो चढ़े ना तो उसी दो तीन लोग ही चढ़ पाए, अलेक्जेंडर और दो तीन लोग ही चढ़ पाए, बाकी सारी उनकी पूरी पलटन का जो चढ़ने की जो चीज़ थी ना वो गिर गई। <laughs> तो अभी नॉर्मल कोई भी इंसान होगा तो डर जाएगा, भाग जाएगा, रिट्रीट कर लेगा या फिर सरेंडर कर देगा, because बात सरेंडर नहीं करेगा, एक्चुअली अपने आप को खुदकुशी कर लेगा, because वो टाइम पे पकड़ लेते थे तो बहुत ज़्यादा टॉर्चर करते थे, जो मौत से भी बदतर होता था। बट अलेक्जेंडर ने क्या किया, नहीं, अलेक्जेंडर ना तीन लोगों के साथ वो लोग की पूरा महफिल, वो तो पूरा पूरा काफी लगा बोलते तो पूरा सामने इतने सारे लोग थे, hundreds and thousand, I don't know कितने थे, बट बहुत सारे लोग थे। ये तीन लोगों के साथ अलेक्जेंडर घुस गए उसके अंदर पूरा लड़ने के लिए, कि अकेले ही तलवार लेके वो लड़ने घुस गए। वैसे तो जो तीनों चार लोग थे ना बॉडीगार्ड सब मर गए, सिर्फ अलेक्जेंडर बचे। फिर उतने ही टाइम में क्या हुआ कि वापस से जो लोग आ गए, मतलब उतने टाइम पे उनका रीइंफोर्समेंट आ गया और लकीली वो बच गए। तो Tai Lopez बताते हैं और बहुत से लोग बोलते हैं ना, आ, किसका कोट है मुझे याद नहीं है, बट यही है कि नेचर जो दुनिया है ना, nature always reward the bold and the strong. जो जो बोल्ड होता है, जो स्ट्रांग होता है ना, जो एनवायरनमेंट है, जो नेचर है ना, वो उसको ही रिवॉर्ड करता है। तो आपको बोल्ड बनना चाहिए, आपको स्ट्रांग बनना चाहिए। और ये चीज़ आप आप लाइफ के हर एस्पेक्ट में कर सकते हो। जैसे कि कई लोग है ना अपने पैसे को लेके बहुत वीक होते हैं, लाइक उनके हाथ में पैसे आते हैं और वो सीधा कुछ ना कुछ खरीदने लगते हैं, कहीं ना कहीं वेस्ट करने लगते हैं। तो वहाँ पे आप टफ बनना स्टार्ट करो। वहाँ पे आप अपने पैसे को सिर्फ खर्च करने के बजाय, लाइबिलिटीज खरीदने के बजाय आप क्या करो, थोड़ा सेव करना स्टार्ट करो, उसको इन्वेस्ट करना स्टार्ट करो, एसआईपी में डालो, म्यूचुअल फंड्स में डालो। ये चीज़ क्या होगी, धीरे धीरे आपके उस वीक पॉइंट को स्ट्रांग बनाने स्ट्रांग बनाते जाएगी, फाइनेंशियली आपको स्ट्रांग बनाने में आपको हेल्प करेगी। अगर आपको बुक्स पढ़ने नहीं जम रहा ना तो जाओ, खतरनाक बुक्स होती है उसको जाके और पढ़ो। अगर मैथ्स नहीं पसंद है जाके मैथ्स करो। ये सब चीज़ आपको टफ बनाएगी। जो भी आपके फियर्स है, आपको शायद किसी से बात करने डर लग रही है, नहीं जाके करो। बहुत ज़्यादा चांस है कि आप शायद अच्छे से नहीं करोगे, आपको खराब ही रिजल्ट मिलेंगे, लेकिन वो रिजल्ट याद रखना आपका स्कार होगा। आप बोल सकते हो आपका बैज ऑफ ऑनर होगा वो चीज़, आपको वो ऑनर देना चाहिए कि हाँ मैंने जाके ट्राई किया, हाँ मुझे खराब एक्सपीरियंसेस हुए तो क्या हो गया, लेकिन वो बैज ऑफ ऑनर की तरह उसको रखना, उसको एक स्कार की तरह रखना, एक फाइटर की तरह अपने आप को समझना कि हाँ मैंने गलतियाँ की है बट स्टिल मैंने सर्वाइव किया और मैं और स्ट्रांग बन के आगे बढ़ रहा हूँ। तो Tai Lopez बोलते हैं ना कि एक एक्सपेरिमेंट किया गया था, मतलब देखा गया था, रिसर्च बताती है कि one of the most powerful चीज़ जो आपको हेल्प कर सकती है एंटी एजिंग करने के लिए, लाइक अब एंटी एजिंग मतलब बेसिकली जो बुढ़ापा बहुत जल्दी जल्दी आजकल लोगों को आ रहा है ना, एंटी एजिंग के लिए बहुत सारे आपको क्रीम्स मिलते हैं, ये वो दुनिया भर की चीज़ें मिलती है फालतू।
But one of the best चीज़ जो रिसर्च के हिसाब से पता चली है वो है वेट लिफ्टिंग मतलब भारी चीज़ें उठाना और जो जिम विम में करते हैं ना वेट लिफ्टिंग ये चीज़ वन ऑफ़ द बेस्ट चीज़ है आपकी एजिंग को रोकने के लिए, आपको और यंग बनाने के लिए स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए। और वेट लिफ्टिंग क्या है? आप अपने आप को प्रेशर दे रहे हो बेसिकली आप अपने आप को स्ट्रॉन्ग बना रहे हो तकलीफ़ देके। तो ऐसी आप भी जब भी वेट लिफ्टिंग करो, तकलीफ़ वाली चीज़ों को करो, ये चीज़ आपको स्ट्रॉन्ग करेगी। Tai Lopez फिर जॉय सेल्टन का एग्ज़ाम्पल देते हैं, जो लाइक बेसिकली फार्म्स में रहते हैं, वो बोलते हैं कि मेरे जो बच्चे हैं ना, वो लोग फार्म्स में रहते हैं लाइक शहर में नहीं रहते, गाँव टाइप की जगह पर रहते हैं। बट मेरे बच्चे जॉय सेल्टन बोलते हैं कि उन सिटीज़ के बच्चे से बहुत ज़्यादा खुश है। हाँ सिटीज़ के बच्चों के पास बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी है मतलब बहुत सारे गेम्स है इलेक्ट्रॉनिक्स है, दुनिया भर की चीज़ें हैं, फलाना ढिमकाना। लेकिन <laughs> वो सारी चीज़ों के बाद भी जो सिटीज़ के बच्चे हैं, वो इतने खुश नहीं है जितने मेरे बच्चे हैं। और ये चीज़ प्रूफ भी है लाइक रिसर्च रिसर्च में भी पता चला कि जो आमिश बच्चे होते हैं, आमिश आपको पता होगा, मैंने कई बार बताया, आमिश के लोग जो लोग क्या है, वो लोग टेक्नोलॉजी से मॉडर्न सोसाइटी से काफ़ी अलग रहते हैं। वो लोग खुद से फ़ार्मिंग करते हैं, खुद के कपड़े बनाते हैं, ये सारी चीज़ें करते हैं। उन लोगों में देखा गया कि वन फिफ्थ से भी कम लोग डिप्रेस होते हैं कंपेयर टू सिटीज़ के। सिटीज़ से कंपेरिजन में जो यहाँ पे डिप्रेशन और ये सारी चीज़ें होती है ना, वो बहुत ज़्यादा कम है। मतलब इन शॉर्ट आप बोल सकते हो कि वहाँ के लोग जो आमिश लोग हैं ना, वो बहुत ज़्यादा हैप्पी है कंपेयर टू सिटीज़ के लोग, जहाँ बहुत ज़्यादा कंफर्ट है और जहाँ पे कंफर्ट थोड़ा कम है बट स्टिल यहाँ के लोग ज़्यादा खुश है, ये देखा जाता है। इसलिए प्लीज़ वो Tai Lopez बोलते हैं कि आप लग्जरी के ट्रैप में फंसो मत। कॉज एंड इफ़ेक्ट याद रखो कि हाँ हर चीज़ का कुछ ना कुछ इफ़ेक्ट होता है। अगर आप दिन भर मोबाइल यूज़ करोगे तो आपको प्रॉब्लम होगी। अच्छे से यूज़ करोगे तो हाँ आपको फ़ायदा देगा, लेकिन अगर एक्सट्रीम करोगे तो कॉज एंड इफ़ेक्ट है। कुछ कॉज है तो उसका कुछ इफ़ेक्ट निकलेगा ही। आप क्या कर सकते हो, एक और एक और बहुत अच्छी चीज़ Tai Lopez बोलते हैं कि आप खाने पे भी अपने आप को टफ बनाओ। आजकल है ना बहुत बहुत ईजिली आपको खाना मिलता है शुगर सॉल्ट एंड फैट ये आपको बहुत ईजिली हर जगह मिल जाएगा, आप एकदम सस्ते में। मतलब जो खराब चीज़ें होती है ना वो एकदम सस्ते में, आप सिर्फ़ रोड पे जाओगे ना तो आपको सॉल्ट शुगर एंड फैट वाली चीज़ें एकदम सस्ते में मिल जाएगी। बहुत आसान है कंज्यूम करना, आपकी बॉडी को बहुत मजा आएगा। लेकिन ये आसान चीज़ें, आप ये कंफर्ट, ये आपको ये मज़ा क्या कर रहा है, आपको वीक बना रहा है अंदर से लिटरली। आप सच में बहुत सारी बीमारियाँ जो हो रही है वो किसके जैसे, सॉल्ट शुगर एंड फैट के जैसे बहुत सारी बीमारियाँ हो रही है। तो क्या करो आप, Tai Lopez बोलते हैं एक बहुत अच्छी चीज़ है, उन्होंने एक जिम, कोई जिम का ट्रेनर था, उसने भी उनको एडवाइस दिया था कि आप क्या करो, मंडे टू फ्राइडे ना एकदम हेल्दी खाना खाओ और सैटरडे संडे थोड़ा मजे कर लो, थोड़ा बहुत इधर उधर खा लोगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मंडे से फ्राइडे एटलीस्ट टफ बनने की कोशिश करो, एटलीस्ट हफ्ते में पाँच दिन टफ वाली चीज़ें करो। अब इस, इस लेसन को एंड करने के लिए आप लोगों के लिए यही है कि आप देखो चार एरियाज में, health, wealth, love and happiness, इन चारों एरियाज में से कौन से एरिया में आप बहुत ज़्यादा वीक हो। वीक हो मतलब अपने आप बहुत नरम हो, आप बोल सकते हो कि आपको नहीं जमता है, लाइक पैसे से रिलेटेड शायद आप बहुत ज़्यादा वीक हो, आप पैसे संभाल नहीं पाते हो, तो आप क्या करो कि उन चीज़ों में आप टफ बनना स्टार्ट कर दो। देखो एंटरप्रेन्योर्स यूजुअली क्या होता है, Tai Lopez बोलते हैं एंटरप्रेन्योर्स होते हैं वही लोग दुनिया को बदलेंगे, और जो एंटरप्रेन्योर्स होते हैं वो यूजुअली थोड़े स्टोइक टाइप के होते हैं, वो लोग अपना आज सेक्रीफाइस करते हैं, वो लोग आज के प्रॉफिट के लिए काम नहीं कर रहे हैं। एंटरप्रेन्योर्स बिजनेसमैन लोग, उनको पता है कि पाँच दस साल बाद इस चीज़ का प्रॉफिट मिलेगा, कई साल बाद इस चीज़ का मुझे अच्छे से पैसा मिलेगा, बट स्टिल वो लोग काम करते हैं। जबकि एपिक्यूरियन लोग के साथ बस आज में जीने की कोशिश करते हैं। तो एपिक्यूरियन यूजुअली आप बोल सकते हो कि हम बस आज काम करो, एक महीने के पैसे मिल जाए, बस ऐसा।
काइंड ऑफ Tai Lopez बोल रहे हैं कि एंटरप्रेन्योर्स लोग दुनिया दुनिया बदलेंगे और दुनिया बदल रहे हैं एंटरप्रेन्योर्स स्टार्टअप्स वाले। और लेकिन ये लोग कैसे बदल पा रहे हैं? बिकॉज ये लोग आज सेक्रीफाइस कर रहे हैं, आज ये लोग मेहनत कर रहे हैं, आज कम पैसे कमा रहे हैं, आज ना के बराबर पैसे कमा रहे हैं, आज बहुत ज़्यादा हिम्मत कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, अपने आज को सेक्रीफाइस कर रहे हैं, स्ट्रांग बन रहे हैं, तभी वो लोग क्या कर पा रहे हैं, अपनी ज़िंदगी को आगे बदल पा रहे हैं। प्लस वो लोग सिर्फ अपनी ज़िंदगी नहीं बदल रहे, वो लोग पूरे वर्ल्ड को बदल रहे हैं, एंटरप्रेन्योर्स पूरे दुनिया को बदल रहे हैं। तो आपको भी एंटरप्रेन्योर बनना है तो आपके अंदर थोड़ा स्टोइक फिलोसफी होना ज़रूरी है, अपने आप को स्ट्रांग बनाना आपको बहुत ज़रूरी है, आपको अपनी लग्जरीज को, अपने कंफर्ट जोन को खत्म करना बहुत ज़रूरी है। आपको हमेशा सिर्फ DOPAMINE के पीछे भागना ज़रूरी नहीं है। ये चीज़ अगर आप करोगे तो आप बहुत आगे बढ़ोगे खुद भी और पूरी दुनिया को भी आगे लेके जाओगे। याद रखो Tai Lopez बोलते हैं कि जो लार्जेस्ट कैटेगरी है ना बिलियनर्स की, वो लोग ज़्यादातर लोग इन्वेस्टर्स हैं। और इन्वेस्टर्स भी क्या होते हैं, इन्वेस्टर्स भी कहीं ना कहीं अपने आज को सेक्रीफाइस करते हैं। उनको पता है कि ये पैसे हैं मेरे पास, ये पैसे से मैं ये खरीद सकता हूँ, कार खरीद सकता हूँ, मैं ये कुछ भी मतलब अच्छी फैंसी चीज़ें दिखाने के लिए खरीद सकता हूँ और आज ही मज़ा ले सकता हूँ ये पैसे का। बट इन्वेस्टर्स वैसे नहीं होते। इन्वेस्टर्स आज उस मज़े को सेक्रीफाइस करते हैं, बैंक में डालते हैं या फिर कहीं इन्वेस्ट करते हैं ताकि उनको पाँच साल बाद, दस साल बाद उसका रिवॉर्ड्स मिल सके। तो याद रखो हर जगह से अगर आप बहुत अमीर बनना चाहते हो, हेल्थ वाइज भी देखा जाए, रिलेशनशिप वाइज भी देखा जाए, तो आपको कुछ चीज़ें सेक्रीफाइस करनी पड़ती है, तभी रिलेशनशिप अच्छे बन पाते हैं। ज़्यादातर लोग रिलेशनशिप के अंदर भी बहुत स्टिंजी होते हैं कि नहीं मुझे तो ऐसा ही चाहिए, नहीं मुझे तो ये तो ये नहीं वो नहीं। वो लोग ज़रा भी कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए रेडी नहीं होते, ज़रा भी फ्लेक्सिबल नहीं होते हैं, जिसकी वजह से रिलेशनशिप भी नहीं चल पाते हैं। हैप्पीनेस की बात करें तो वहाँ पर भी लोगों को सिर्फ हैप्पीनेस, सिर्फ क्या मज़ा आ रहा है वो करना है, मज़ा आ रहा है सिर्फ शॉर्ट वीडियोस देखते रहो देखते रहो, मज़ा आते जा रहा है, DOPAMINE रिलीज होते जा रहा है। लेकिन ये क्या कर रहा है, ये चीज़ आपको वीक बनाते जा रहा है, मेंटली वीक बना रहा है। और उसके बाद क्या होगा कि आपको नॉर्मल चीज़ों में भी मज़ा आना बंद हो जाएगा। इसलिए ना मैं एक चीज़ बोलूँगा कि यार मैं खुद भी ये ट्राई करूँगी, जो शॉर्ट प्लेटफॉर्म्स होते हैं, शॉर्ट वीडियोज़ होते हैं, उसको थोड़ा कम कर दो कंज्यूम करना। मैं देख रहा हूँ बिकॉज क्या होता है, हर बार आप क्लिक कर रहे हो ना, छोटे छोटे वीडियोस को क्लिक कर रहे हो, तो हर बार आपको कुछ नया मिल रहा है, कुछ DOPAMINE रिलीज हो रहा है। लेकिन इतना ज़्यादा DOPAMINE बार बार हमारे दिमाग में रिलीज होते जा रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि नॉर्मल ज़िंदगी फिर हमें बहुत ज़्यादा बोरिंग लगने लगती है। हम बिना मोबाइल के रह ही नहीं पाते, हम थोड़ा देर किसी से बात नहीं कर पाते, हमें लगता है बोर हो रहा है। और ये चीज़ मैं नोटिस कर रहा हूँ, कई बार ऐसा होता है ना, मूवीज़ मैं चालू करता हूँ फिर मैं बंद कर देता हूँ, बिकॉज मूवीज़ ऐसा लगता है कि यार कितनी बोरिंग मूवी है। जबकि शॉर्ट्स में कैसा आप अगर दस मिनट देखते हो शॉर्ट्स तो आपको इतना सारा DOPAMINE रिलीज मिल जाएगा ना शॉर्ट्स से। वही कंपेयर करो कि एक मूवी में अगर दस मिनट इन्वेस्ट करने जाओगे तो आपको उतना उतना मज़ा नहीं आ पाएगा, आपको बैठना पड़ेगा। बट अगेन मुझे लगता है ना कि यार सच सही तो ये होगा कि हम लोग ना लॉन्ग लॉन्ग चीज़ों पे ज़्यादा इन्वेस्ट करें, अपने दिमाग को लगाए कंपेयर टू शॉर्ट चीज़ों में। ये हमें मेंटली वीक बना देगा, हमारे लिए कहीं से भी अच्छा नहीं है ये चीज़, प्लीज़ ये याद रखो। और इसी नोट पे मैं चाहूँगा ख़त्म करूँ इस वीडियो को। आप कमेंट करके बताओ कि आप कौन सी कौन सी चीज़ों में वीक होते जा रहे हो। क्या आप भी ये शॉर्ट वीडियो के जाल में फंस चुके हो, लाइक आप, आप भी बस शॉर्ट वीडियोस पे वीडियोस देखते रहते हो और बड़ी चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा बोर कर रही है? कमेंट करके जरूर बताओ। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। नेक्स्ट स्टेप से रिलेटेड बात एक बात है, I don't know कि ये नेक्स्ट स्टेप मैं यूट्यूब पे ही डालूंगा कि नहीं डालूंगा, बिकॉज बहुत से रीजंस है। <clears throat> मुझे ऐसा लग रहा है कि यार यूट्यूब पे इतने ज़्यादा लोग हैं ना, इसकी अहमियत समझ रहे भी नहीं है, और इस पर डालना इतना, ये चैनल पे डालना ये चीज़ इतनी सही भी नहीं है कई अलग अलग रीजंस की वजह से। तो मैं सोच रहा हूँ कि जो स्टेप्स है ना, 67 स्टेप के जो बचे हुए स्टेप्स है, वो मैं अब से अपने ऐप पे डालूंगा। मेरा खुद का एक ऐप है, Zeeshan Shaikh का मैंने ऐप बनवाया है, वो ऐप में मैं सारे अब से जो स्टेप्स होते हैं ना उसको डालना स्टार्ट करूँगा। तो आप वहाँ से जाके उन इन 67 स्टेप्स को कंज्यूम कर सकते हो। और रही बात इस चैनल पे Zeeshan Shaikh पे तो Zeeshan Shaikh पे मैं ज़्यादा आप सोच रहा हूँ डिजिटल कंटेंट ज़्यादा डिजिटली ग्रो कैसा करना है, आपको एक यूट्यूबर कैसे बन सकते हो, आप ऑनलाइन पैसे कैसे कमा सकते हो, ये सारी चीज़ों से रिलेटेड मैं सोच रहा हूँ Zeeshan Shaikh को ज़्यादा मैं रखूँ। सो यही डिसीजन चल रहा है। देखते हैं, मैं आपको ज़रूर लिंक डाल दूंगा, मेरे ऐप का लिंक डाल दूंगा। आगे के जितने भी स्टेप्स है I think most probably मैं आगे के सारे स्टेप्स को ऐप में मिल जाएंगे। यहाँ पे नहीं आए तो पक्का याद रखना ऐप में तो आपको वो सारे स्टेप्स मिल ही जाएंगे। तो अभी के लिए बस इतना ही। मतलब ऑब्वियसली मैं एक एक करके डालता रहूँगा ऐप में, ऐसे नहीं है कि आपको सारे 67 स्टेप अभी जाके मिल जाएंगे, बट एक एक करके मैं उसके अंदर 67 स्टेप्स डालते रहूँगा। वीडियो फॉर्मेट में नहीं रहेगा, ऑडियो फॉर्मेट में रहेगा। और ये जो कोर्स था जो मैंने भी कंज्यूम किया था, आपको बताऊँ तो मैंने कोर्स ऑडियो फॉर्मेट में किया था, वीडियो फॉर्मेट में नहीं किया था। सो ये ऑडियो फॉर्मेट में रहेगा। और इस चैनल पे शायद 67 स्टेप के जो थोड़े बहुत स्निपेट्स होते हैं ना, थोड़ा बहुत शॉर्ट में पाँच दस मिनट का जो सही है मेरे हिसाब से, पाँच दस मिनट की चीज़ें शायद मैं Zeeshan Shaikh चैनल पर डाल दूंगा। लेकिन जो पूरा पॉडकास्ट आप बोल सकते हो उसको, इसको काइंड ऑफ पॉडकास्ट ही हो गया ना, इतना लंबा है, आधा आधा घंटा जा रहा है, तो पूरा पॉडकास्ट जो होगा ना वो मैं अपने ऐप में रखूंगा। तो आप उसके लिए ऐप ज़रूर चेकआउट करना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। बाकी बचे सारे स्टेप्स उस ऐप में आपको देखने मिलेंगे। इस चैनल पे आपको और ऑनलाइन कैसे ग्रो करना है ये सारी चीज़ें ज़्यादा मिलेगी। और इस कोर्स के भी लेसन मिलते रहेंगे, ऐसा नहीं कि कुछ भी नहीं डालूंगा, इसमें डालते रहूँगा, पाँच पाँच दस दस मिनट के मैं वीडियोस बना बना के डालता रहूँगा जो थोड़े और अच्छे क्वालिटी के होंगे। सो अभी के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.